चुनाव प्रचार खत्म होने में अब कुछ ही घंटे बाकी है। ऐसे में हम प्रधानमंत्री के संसदीय क्षेत्र वाराणसी में हैं और यहाँ पर हमने लगभग हर वर्ग से बात की है, पर इस समय हम हैं सर्वविद्या की राजधानी कही जाने वाली काशी हिंदू विश्वविद्यालय में और यहाँ पर हम समझने आए हैं कि उन लोगों के दिल में क्या चल रहा है जो देश के भावी वैज्ञानिक हैं। तो हम पहुंचे हैं जूलॉजी डिपार्टमेंट में और यहाँ पर लोगों से बात करने के लिए हम पहुंचे हैं। यहाँ पर अलग-अलग रिसर्च स्कॉलर हैं, स्टूडेंट हैं, प्रोफेसर हैं, सभी से बात करेंगे जो फिलहाल अपने-अपने काम में मशगूल है और उनसे जानेंगे कि आखिर बीएचयू का जो ये वैज्ञानिक है वो क्या चाहता है, जो पढ़ा लिखा तबका है वो क्या सोचता है इस चुनाव को लेकर के। तो सबसे पहले शुरू करते हैं ज्ञानेश्वर जी से। ज्ञानेश्वर जी, चूंकि आप प्रोफेसर हैं, बच्चों को पढ़ाते हैं, वैज्ञानिक तैयार करते हैं, खुद भी साइंटिस्ट हैं, तो इस चुनाव को लेकर के आप लोगों की क्या राय है, आप लोग किस तरीके से देखते हैं इस 2024 के लोकसभा चुनाव को?
जी, आपके सभी दर्शकों को मेरा नमस्कार। आ, ये चुनाव जो है वो एक बड़ा महत्वपूर्ण चुनाव है, क्योंकि देखिए समय जो है अब आज के डेट में ये स्थिति है कि भारत का हर एक व्यक्ति अपने आप को किसी न किसी पार्टी के साथ एसोसिएट कर लेता है और कहीं ना कहीं उसकी आइडियोलॉजी भी ये शायद सोशल मीडिया के वजह से या आप जैसे रिपोर्टरों के वजह से लोग बहुत तेज़ी के साथ पूरे जो ये चुनावी प्रक्रिया है, जो पूरे विश्व की सबसे बड़ी प्रक्रिया है, उससे जुड़ रहे हैं। तो ये जो देखिए लोकतंत्र के लिए बड़ी अच्छी बात है। हाँ, कुछ चीज़ें हैं जिन पे मुझे लगता है कि राणा प्रताप जी या राहुल जी वो लोग बात करेंगे कि कौन सी समस्याएं हैं, लेकिन मुझे लग रहा है कि ये बड़ा हेल्दी चुनाव है और जो जिंदाबाद मुर्दाबाद के नारे रोड पे लगते थे वो बहुत कम हो गए और बड़ी आसानी से लोग जा कर के बूथों पे मतदान भी कर रहे हैं। तो मुझे लगता है कि आने वाला जो समय है भारत के लिए वो और महत्वपूर्ण होने वाला है।
ज्ञानेश्वर जी, एक सवाल आपसे ये रहेगा मेरा, चूंकि आप युवा पीढ़ी को पढ़ा रहे हैं, रोज इंटरेक्ट हो रहे हैं और सेमेस्टर बदलते हैं, नए बच्चे आते आते हैं, इस चुनाव में लगभग लगभग हर रंग देखने को मिल रहा है। राहुल गांधी जी कहते हैं कि प्राइवेट सेक्टर में भी 90% रिजर्वेशन हम देंगे। एक तरीके से वो मास्टर स्ट्रोक खेलने का प्रयास करते हैं उन लोगों पर जिनका वोट सबसे अधिक है, सीधी सी बात है। तो क्या लगता है आज का जो यूथ है, आज का जो युवा वर्ग, वर्ग है, जो पढ़ाई करने यहाँ आता है, जो पढ़, पढ़ रहा है यहाँ पर, वो इन सारी चीजों पर कितना आकर्षित होता है, क्या लगता है उन्हें?
देखिए, यूथ आज के डेट में, जब हम लोग अपने समय 16-17 साल के थे तो पेरेंट्स पे बड़े डिपेंडेंट थे, लेकिन आज के डेट में युवा जो है वो बहुत बियॉन्ड द लिमिट सोच रहा है। आप देखिए, बहुत सारे यूट्यूबर्स को उठा के देख लीजिए, 17-18 साल के एज में उनके जो है जो वीडियोज़ है वो मिलियंस ऑफ व्यूज़ में जाते हैं। तो इस तरीके के अगर युवा आज के डेट में हमारे पास हैं और भारत के पास ऐसे युवा हैं तो मुझे नहीं लगता। और आप यहाँ विश्वविद्यालय की बात करें, बीएचयू में लगभग रोज़ हम लोग 100-200 युवाओं से मिलते जुलते रहते हैं और उनकी आइडियोलॉजी आप देखिए ना कि वो जो सोचते हैं वो हर जगह एक तरीके से जो है वो ज्वाइंटली एक ही बेसिक लाइन पे जाता है कि हमको भारत के लिए सोचना, हमको भारत के लिए कुछ करना। स्टार्टअप्स आजकल इतने सारे शुरू हो गए हैं और स्टूडेंट इतना बेहतरीन कर रहे हैं और मुझे लगता है कि बीएचयू उसमें फोर फ्रंट पे है। आप अगर पूरे यूनिवर्सिटीज़ का उठा करके देख लीजिए, जितनी भी भारत में यूनिवर्सिटीज़ हैं, और वहाँ के स्टूडेंट का परफॉर्मेंस देख लीजिए, तो बीएचयू के स्टूडेंट जो है वो किसी भी डिपार्टमेंट के हों, वो एक तो उनकी स्ट्रीम है जिसमें वो काम करते ही करते हैं और इस स्ट्रीम के बियॉन्ड वो अपने जो लेफ्ट और राइट वाली जो पोजीशंस है उसको भी बहुत ईजिली आगे बढ़ा रहे हैं।
आपके पास मैं दोबारा आऊँगा एक और सवाल के साथ। चूंकि ये पूरा माहौल जो है वो साइंटिस्ट का है और एक भाई साहब यहाँ पर बैठे हुए हैं जिनके पीछे चंद्रयान बना हुआ है, थोड़ा सा आप दिखाएंगे। देखिए, ये चंद्रयान का जो है वो तस्वीर बनी हुई है और ये टी शर्ट पहने हुए हैं। चंद्रयान टू जब असफल हुआ तो प्रधानमंत्री खुद वैज्ञानिकों से मिले थे और उनका हौसला बढ़ाया था। उसका क्या असर पड़ा, जरा पूछते हैं इन युवा जो है साइंटिस्टों से। ये बताइए कि आप लोग देश के भविष्य हैं, क्या लगता है आपको देश का प्रधानमंत्री जब इस तरीके से हौसला बढ़ाता है तो इसका क्या प्रभाव पड़ता है? और दूसरा सवाल मेरा ये है कि इस समय जो चुनाव चल रहे हैं उसमें आप लोग क्या सोचते हैं, आप लोगों के लिए क्या मुद्दे हैं?
नमस्ते सर। आ, सर मैं आ, मेरा नाम अटल सिंह है और मैं बीएससी तृतीय वर्ष का छात्र हूँ। सर अभी जो चुनाव हैं उनका लाइक हर कोई अपने अपने मुद्दों पे बात कर रहा है, कोई जल से रिलेटेड बात कर रहा है, कोई टूरिज़्म से रिलेटेड बात कर रहा है, लेकिन एक वैज्ञानिक के लिए जो सबसे महत्वपूर्ण विषय होता है वो होता है अनुसंधान, रिसर्च, कि आप रिसर्च में हमारा देश कहाँ जा रहा है, हम बाकी जो विदेशी जो इंस्टीट्यूशंस हैं हम कहाँ पे compete कर पा रहे हैं, हमारा कि क्या स्तर है। तो इस रिलेशन में मैं कहना चाहूँगा कि सरकार ने अभी तक जो काम किया है वो सही दिशा में काम किया है और लाइक वो हम सही दिशा में जा रहे हैं। ये हम कह सकते हैं कि गति थोड़ी धीमी है लेकिन हम दिशा हमने सही पकड़ी है। जैसे अभी अगर मैं आपको बताऊं, बहुत सारी जो सामान्य जिनको साइंस वगैरह में इतना ज्ञान नहीं है वो इस बात को नहीं जानते होंगे, लेकिन अभी रिसेंटली बहुत सारे इनिशिएटिव लिए गए हैं, जैसे कि पी एम आर एफ, प्रधानमंत्री रिसर्च फेलोशिप, जैसे कि एक नया एक इनिशिएटिव है जो बहुत कम लोग जानते हैं, जिसका नाम है नेशनल रिसर्च फाउंडेशन, अनुसंधान रिसर्च फाउंडेशन। सो उसमें क्या है, बेसिकली पचास हज़ार करोड़ रुपए का एक इनिशिएटिव लिया गया है, स्टॉक रखा गया है, जिससे कि आ, हम अगर हमको अगर कम्पीट करना है, अगर बाहर के जो अनु, अनुसंधान के जो इंस्टीट्यूशंस हैं, तो उसके लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी होता है कि हमारे पास अच्छे इंस्ट्रूमेंट्स हों, हमारे पास अच्छी टेक्निक्स हों, तो उसके लिए हमें उस डायरेक्शन में फंडिंग चाहिए होती है। और ये सरकार का जो रुझान है जिसमें कि वो जेनरसली रिसर्च के लिए फंडिंग कर रही है, तो ये कहीं ना कहीं हम कह सकते हैं कि सही दिशा में जा रहा है।
आप कह रहे हैं कि नेशन फर्स्ट की दिशा में ये काम हो रहा है।
जी जी, और इसमें मैं एक पहलू और जोड़ना चाहता हूँ कि यूजुअली ये देखा गया है कि सामान्य तौर पे ये देखा गया है कि लोग विज्ञान को और सरकार की नीतियों को वगैरह को हमेशा पृथक रूप से, अलग-अलग सेपरेट रूप से देखते हैं, पर ऐसा नहीं है। दोनों को अगर, अगर हम एक जिसको बोलते हैं ना विज्ञान के क्षेत्र में सशक्त राष्ट्र, राष्ट्र अगर हमें चाहिए, तो उसमें सरकार की नीतियों को और वैज्ञानिकों को एक सामंजस्य बना के ही काम करना पड़ेगा, तभी हम आगे
करना पड़ेगा। चलिए चलते हैं, पॉलिटिकल साइंस के भी हमारे साथ एक छात्र जुड़े हुए हैं, उनसे बात करते हैं क्योंकि समझ काफ़ी होगी आपको पॉलिटिक्स के बारे में। यहाँ पर बात अगर हो, जब चुनाव होता है तो अमूमन देखा जाता है कि एक खास तबके को प्रभावित करने के लिए जो राजनीति के जो लीडर्स हैं वो कुछ भी लॉलीपॉप दे देते हैं। आपको आरक्षण दे देंगे, आपको इतना पैसा दे देंगे महीने का, आपको सब कुछ दे देंगे, मगर वोट किसी तरीके से मिल जाए। और देखा अगर जाए तो वोटिंग जो परसेंटेज है वो कहीं ना कहीं उनके इर्द गिर्द घूमती भी रहती है। तो आप जैसे जो पढ़े लिखे लोग हैं, जो आगे बढ़ रहे हैं, जो देश का भविष्य है, जो यूथ है, वो क्या सोचता है कि इस बार इस लोकसभा चुनाव में क्या मुद्दे हैं?
अब देखिए, इलेक्टोरल पॉलिटिक्स की ये तो दुर्भाग्यपूर्ण संयोग है कि हर कोई ज़्यादा से ज़्यादा वोट लेना चाहता है और जिसकी ज़्यादा संख्या होती है उनको लुभाने का कार्य भी करता है। इस दिशा में हमें ये ध्यान देना चाहिए, जब हम सरकार चुन रहे होते हैं तो सरकार सिर्फ एक ही मुद्दे या एक ही व्यक्ति को टारगेट करके नहीं होता है। अभी जैसे रिजर्वेशन का मुद्दा उठा है उद्योगों को लेके, और ये अगर उद्योगों में रिजर्वेशन की बात को आगे बढ़ाया जा रहा है, जिस तरह से राहुल गांधी बात कर रहे हैं, तो ये फिर से congress के लाइसेंस परमिट राज और लाइसेंस जो काल था उनका कालखंड, उनको उसको उसकी याद दिलाता है। और उद्योग जगत इसको लेके काफ़ी असहज भी होगा कि आप ये बता नहीं रहे हैं कि कैसे हम 90%, 60%, 70% सबको रिजर्वेशन देंगे, किस तरीके से वो काम करेंगे। कल को ये भी हो जाएगा, आप उद्योगों को ये तय करने लगेंगे कि कितना उत्पादन होगा, किस तरह से उत्पादन होगा, आपका टैक्सेशन का ज़्यादा प्रभाव बढ़ेगा, इससे उद्योग जगत काफ़ी प्रभावित होगा।
थोड़ा अगर पीछे जाए तो बीपी सिंह के समय मंडल कमीशन की रिपोर्ट सामने ला दी गई थी, तो लगभग वही स्ट्रोक खेलने का प्रयास फिर से हो रहा।
ये स्ट्रोक बार बार खेलने का प्रयास हो रहा है। जितनी समाजवादी धड़ी राजनीति थी, चाहे जयप्रकाश नारायण के समय, राम मनोहर लोहिया के समय से ही सतहत्तर में ये जो मंडल कमीशन है वो बनाया गया था, जब आ, सरकार थी जनता दल की। उसके बाद ये ठंडे बस्ते में पड़ा रहा और बीपी सिंह को लगा कि ये बहुत बड़ा मास्टर स्ट्रोक हो जाएगा इसको ला देने से। हालांकि वो इस, इसको लेके आए, लेकिन उनको उस तरह का इलेक्टोरल लाभ नहीं मिल पाया, बल्कि उनके स्थान पे कई सारे क्षेत्रीय दलों का उद्भव होता है, जो कि एक अलग तरह की पॉलिटिक्स हमें देखने को मिलती है। बाद में पॉलिटिकल पॉलिटिक्स का जो क्रिमिनलाइजेशन होता है ये इसी के इर्द गिर्द घूमता है। इसको हम देखते हैं कि एक बहुत गलत शुरुआत हुई थी और इसको बेहतर तरीके से और समुचित तरीके से इस समस्या को हम लोग निपट सकते थे और अन्य बेहतर विकल्प हमें हमेशा तलाशने चाहिए।
चाहिए। ज्ञानेश्वर जी, एक बार आपके पास फिर से आएंगे, चूंकि आप बीएचयू में प्रोफेसर हैं और यहीं पढ़ाते भी हैं, रहते भी हैं। बीएचयू जो कि पढ़ा लिखा तबका का एक बहुत बड़ा केंद्र यहाँ पर माना जाता है, बात बहुत होती है कि ऐसा होना चाहिए, वैसा होना चाहिए, पर जब बीएचयू, बीएचयू की वोटिंग परसेंटेज आती है तो वोटिंग परसेंटेज कहीं कम हो जाती है उन इलाके के मुकाबले में जहां पर कि माना यह जाता है कि वहां पर पढ़े लिखे लोग नहीं हैं। तो ये एक बहुत बड़ा कारण आपको नहीं लगता कि जो लोग आज पढ़े लिखे होने का दावा करते हैं, जो लोग बड़ी बड़ी चीज़ें बताते हैं, अगर वही वोट नहीं करेंगे तो आखिर ये चीज़ें कैसे आगे आएंगी और जनता के बीच में, आम आदमी के बीच में इसका उद्भव कैसे होगा?
जी, एक बहुत बड़ा ड्रॉबैक है कि हम एसी में बैठ करके डिस्कस कर लेते हैं कि सरकार किसकी बनेगी, क्या होगा, कौन मतदाता या कौन सा कास्ट का मतदाता किसके साथ जा रहा है, लेकिन जब वोट देने की बात आती है तो हम बूथ तक नहीं पहुंचते हैं। लेकिन बीएचयू में भी बहुत सारी खामियां थी। खामियां ये थी कि जो वोटर लिस्ट था वो अपडेटेड नहीं हुआ था, इस वजह से परसेंटेज काफ़ी गिरा था। हमें लगता है इस बार सारी चीज़ें अपडेट की जा चुकी हैं और इस बार ये परसेंटेज जो है वो बढ़ना चाहिए बीएचयू का।
मतलब आप ये कोशिश करेंगे कि गर्मी के बावजूद भी आप अपने साथियों को भी लेकर जाए वोट?
बिल्कुल बिल्कुल, और इवन हम लोग गांव में भी जा कर के लोगों को बार बार यही कह रहे हैं कि भाई पाँच साल में एक बार मौका मिलता है और आपके बल पे कोई सरकार बनती या बिगड़ती है तो बनाइए सरकार अपने मन की।
बिल्कुल, ये एक बड़ी कोशिश होगी। कुछ और छात्रों के पास चलते हैं जो यहाँ पर युवा वैज्ञानिक हैं। बात इस समय भारत की की जाए तो सबसे ज़्यादा यूथ है जो ये तय करता है कि देश की दशा और दिशा क्या होगी और सरकार क्या होगी। इस बार का जो लोकसभा चुनाव है इसमें आप क्या देखते हैं? एक तरफ आप टैबलेट्स और लैपटॉप्स में काम कर रहे हैं, तो दूसरी तरफ आपके मन में क्या चल रहा है कि सरकार कैसी हो जो आपको और आपके देश को आगे ले जा सके?
नमस्कार सर, मैं नवनीत सिंह हूँ, एमएससी का स्टूडेंट हूँ मैं। तो मेरा ये मानना है कि सरकार का सिर्फ यही मुद्दा नहीं होना चाहिए कि आप इंटरनेशनल रिलेशंस को देखिए या और जो चीज़ें हैं आप उसको देखिए। कहीं ना कहीं सरकार का रुझान जो है शिक्षा की तरफ, साइंस की तरफ होना चाहिए। जैसे कि अभी मैंने देखा कि कुछ दिन पहले ही क्यूएस वर्ल्ड रैंकिंग की रैंक आया, तो उसमें भारत के बहुत सारे इंस्टीट्यूट ने जगह नहीं बना पाई। तो वो हमारे लिए एक सोचने का विषय है कि हम अच्छा कर रहे हैं, लेकिन हम और अच्छा कैसे कर सकते हैं, हमको ये सोचना चाहिए। क्या बाकी इंस्टीट्यूट ऐसा क्या सुधार करें कि उनका भी रैंकिंग आए, क्योंकि कहीं ना कहीं आज के समाज में या जो हमारी फैटर्निटी है, जो स्टूडेंट्स हैं, तो हम सोचते हैं कि हम बाहर चले जाएं, विदेश चले जाएं, पीएचडी के लिए चले जाएं, पोस्ट डॉक्टर के लिए चले जाएं। तो कहीं ना कहीं सरकार को इस बारे में सोचना चाहिए कि हम उस आउटफ्लो को कैसे रोकें कि बच्चे यहाँ से बाहर ना जाएं, जो यहाँ का टैलेंट है वो बाहर ना जाए, वो यहीं पे रहे। तो इसके लिए सरकार को फंडिंग है, जैसे अटल ने बताया कि फंडिंग बढ़ रही है, लेकिन अभी हमको बहुत ज़्यादा, क्योंकि हमको उन कंट्री से कॉम्पीट करना है जिनके पास फंडिंग की बहुत ज़्यादा फंडिंग है उनके पास। हम चाइना से कम्पीट करते हैं, हम यूएस से कम्पीट करते हैं, तो हम ये सोचते हैं कि हमारे पास भी इतनी फंडिंग होनी चाहिए कि हर लैब को एक आउट ऑफ द बॉक्स अगर वो सोचता है, क्योंकि जनरली मैंने देखा है कि बहुत सारे ऐसे रिसर्चर हैं या मेरे उम्र के बच्चे हैं जो ये सोचते हैं कि मैं ये काम करूँगा, बट कहीं ना कहीं एक फाइनेंशियल ड्रॉबैक आ जाता है कि वो उस लेवल पे वो उसको एग्जीक्यूट नहीं कर पाते हैं। तो मुझे लगता है कि ऐसे बहुत सारे थिंक टैंक बनने चाहिए जो स्टूडेंट्स के बारे में भी सोचें कि क्या इम्प्रूव किया जा सकता है। और ख़ासकर जैसे जो मुझे बी एच यू का जो बहुत पसंद है, और ख़ासकर मेरे डिपार्टमेंट के बारे में बताना चाहूँगा कि हमारे जितने टीचर्स हैं, हमारे जो प्रोफेसर्स हैं, बहुत सपोर्टिव हैं। और मैं यही देखना चाहता हूँ कि हर एक इंस्टीट्यूट के लेवल पे, क्योंकि मैंने बहुत सारे ऐसे मेरे दोस्त, क्योंकि आ, मेरा बीएससी यहीं से हुआ है, तो मेरे जो एमएससी के दोस्त हैं तो बहुत सारे इंडिया के ऑलमोस्ट जितने इंस्टीट्यूट्स हैं हर जगह गए हैं। तो मुझे कहीं ना कहीं ये फील होता है कि जो जैसे मेरा जो रिलेशन चौबे सर के साथ है वो उनका उनके टीचर्स के साथ नहीं है, जो कि एक बहुत बड़ा गैप है। क्योंकि अगर मैं फ्रिक्वेंटली अपने टीचर या अपने सुपरवाइजर से थॉट शेयर नहीं कर सकता तो मैं साइंस क्या करूँगा, क्योंकि मैं जो सोच रहा हूँ वो मैं किसी से बोल नहीं सकता हूँ। तो ये मुझे लगता है कि ये बैरियर भी कम करना चाहिए। खैर इसमें सरकार का कोई रोल नहीं है, बट इंस्ट्रूमेंटेशन हो गया, फंडिंग हो गया, इसमें सरकार को और सोचना चाहिए। हालांकि सरकार बहुत अच्छा कर रही है, बट इसमें और अच्छा करने की ज़रूरत है।
बिल्कुल अच्छा करने की ज़रूरत है, और अच्छा करने की ज़रूरत जो है वो कभी भी पूरी नहीं होती, एक लास्ट बैरियर कभी नहीं होता। ये बताइए कि आप लोग स्टूडेंट्स हैं, पढ़ रहे हैं, वैज्ञानिक हैं देश के, क्या मन में चलता है जब आप देखते हैं कि नेताओं के भाषण ऐसे आ रहे हैं कि रिजर्वेशन ऐसे मिलना चाहिए, धर्म के आधार पर मिलना चाहिए, मजहब के आधार पर मिलना चाहिए, तो जो आप लोगों के हाथ में वोटिंग पावर है, एक बहुत बड़ी लंबी लिस्ट है आप लोगों की, तो आप लोगों के दिल में क्या चलता है इन सब भाषणों को सुनकर के?
नमस्कार, मैं अक्षय कुमार और मैं यहाँ एमएससी फर्स्ट ईयर का छात्र हूँ। आपने पूछा धर्म और जाति ये सब के आधार पे, अगर क्योंकि हम छात्र हैं और अगर हम फिर से धर्म और जाति में उलझ के रह जाएंगे तो हमने दुर्दशा देखी है पिछले सत्तर वर्षों में कि देश की क्या दुर्दशा दुर्दशा हुई। अलग अलग राज्यों की दुर्दशा भी हमने देखी, बिहार, यूपी, जो इन दंशों में फंसा पड़ा है। अगर हम लोग रिसर्चर हैं और हम लोग अगर स्टूडेंट हैं और अगर फिर से इसी चीज़ में फंस जाएंगे फिर से, तो फिर वही दंगा फसाद होगा और फिर देश आगे कैसे बढ़ेगा? फिर अगर दंगों में ही फंसे रह गए तो फिर अनुसंधान क्या होगा? और मैं इसका एक अलग पर्सपेक्टिव भी रखना चाहता हूँ। जब प्रधानमंत्री कहते हैं कि लाल किले की प्राचीर से कि जय विज्ञान, जय अनुसंधान, जय जवान, जय किसान, तो एक हौसला बुलंद होता है छात्रों का और जो अनुसंधान कर रहे हैं उन लोगों का, जो तीस चालीस हज़ार जो पीएचडी स्कॉलर्स हैं इस देश में, उनका हौसला ज़रूर बुलंद होता है जब वो कहते हैं ये सब चीज़ें। बट फिर और उनके जो ये दावे हैं मतलब बहुत खोखले दिखते हैं जब हम फंडिंग देखते हैं। जैसे नवनीत ने कहा फंडिंग के बारे में, मानते हैं कि फंडिंग बढ़ी है पिछले चार पाँच सालों में, लेकिन जब आप डेटा निकाल के देखेंगे उस फंडिंग का तो यूएस हो गया, मान लीजिए मान लीजिए अमेरिका और यूके जैसे देश जो हैं वो अपने फंडिंग का दो परसेंट से तीन परसेंट देते हैं सिर्फ विज्ञान के लिए। बट आप जब इंडिया का कंपेरिजन करेंगे उस मुकाबले तो जीडीपी का मात्र पॉइंट सिक्स फाइव परसेंट करके फंडिंग है, जो कि काफ़ी सारे मिडिल इनकम देशों से भी कम है। तो हमको लगता है कि सरकार को
देखिए, फंडिंग तो तब बढ़ेगी जब आप लोग जो है वोटिंग का इस्तेमाल उस तरीके से करेंगे। सो अमेरिका की बात कर रहे हैं, वो भी फिलहाल सुपर पावर है, उस तरीके से वहां पर पहुंचा हुआ है, तब फंडिंग वहां पर बढ़ी हुई है। इस चुनाव में जो छात्र है उसका मुद्दा एक लाइन में क्या है?
अगर एज ए रिसर्चर हम बात करें तो सबसे बड़ा मुद्दा तो सर अभी भी फंडिंग का ही है सर, क्योंकि मिल नहीं रहा। अगर मिलेगा नहीं तो हम लोग क्या प्रोत्साहन, हम लोग को क्या मिलेगा? मान लीजिए हम लोग को फंडिंग, हमारे पास पैसे नहीं है अनुसंधान करने के लिए, तो हम लोग को प्रोत्साहन मिलेगा कैसे सर? हम लोग करेंगे क्या फिर सर?
बिल्कुल एक बड़ा मुद्दा ये बता रहे हैं कि अगर पैसे नहीं होंगे अनुसंधान कैसे होगा, कैसे हम नई चीज़ों के बारे में जानेंगे और दुनिया को ये बताएंगे कि हमने ये खोज निकाला है। अब चलते हैं थोड़ा आधी आबादी के पास, कुछ रिसर्च स्कॉलर यहाँ पर लड़कियां भी हैं। ये बताइए कि अगर लड़कियों की बात की जाए तो इस समय बहुत बड़ा मुद्दा है। खुद प्रधानमंत्री कह रहे हैं कि अब तक जो चुनाव हुए हैं उसमें वोटिंग परसेंट पुरुषों के मुकाबले महिलाओं का ज़्यादा रहा है। तो एक बहुत बड़ी बात है कि महिलाओं का जो रुझान है वोटिंग के प्रतिशत बढ़ा है। आप लोग क्या सोचते हैं? आप लोग वैज्ञानिक भी हैं, महिला भी हैं, आप लोगों को क्या लगता है कि इस बार का चुनाव क्या मुद्दा है और किन मुद्दों को लेकर हो रहा है?
सबसे पहला मुद्दा तो ये आता है, एज अ विमेन हम सबसे पहले सोचते हैं सेफ्टी के बारे में। सेफ्टी का बहुत बड़ा इशू है, रिसेंटली काफ़ी कुछ न्यूज़ में आ रहा है, तो हम चाहेंगे कि कैंपस की सेफ्टी बढ़ाई जाए, उसको सिर्फ पॉलिटिकल मुद्दे की तरह ना देखा जाए, सिर्फ सेफ्टी के बारे में सोच के देखा जाए। दूसरी बात है कि हम बात करते हैं, अ, इंडिया बहुत आगे जा रहा है, विमेंस बहुत आगे जा रही है हमारी स्टेम पर अभी भी चीज़ ये आती है कि हमें बाहर क्यों जाना है उन चीज़ों के लिए, हमें वो पोस्ट डॉक की पोजीशन यहाँ क्यों मिलती है, इतने मार्क्स दिए जाते हैं एम्प्लॉयमेंट में कि आप यहाँ गए तो आपको ये मार्क्स मिलेंगे, तो ये प्रमोट कर रहा है ना हमें बाहर जाने के लिए, तो वो हमें हमारी कंट्री में मिलना चाहिए। ऑफ कोर्स उसके लिए सबने मुद्दा बोला फंडिंग का, प्लस एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी बढ़नी चाहिए। बाहर अपॉर्चुनिटी ज़्यादा है क्योंकि उनके पास एम्प्लॉयमेंट इंस्ट्रूमेंटेशन ज़्यादा है, वो हमारे यहाँ होना चाहिए। और एम्प्लॉयमेंट में ट्रांसपेरेंसी की बहुत ज़रूरत है हमें। हम अभी भी देखते हैं लोग अंडर द टेबल काम करते हुए, so that is one thing that I would like to.
तो अभी भी जो भ्रष्टाचार है वो लगातार मुख्य मुद्दा बना हुआ है और यूथ लगातार इस बारे में बात कर रहे हैं। यहाँ पर एक रिसर्च स्कॉलर और हैं, उनसे बात करते हैं। क्या लगता है मैडम, जब बात होती है यहाँ पर तो प्रधानमंत्री जी एक बात कहते हैं, न्यूज़ नेशन में बात करते हुए उन्होंने कहा था कि उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद जो भी पैदा हुआ, जो बच्चा है, जो आज बड़ा हो रहा है, यूथ है, उन सभी में एक चीज़ें कॉमन है कि लोग जात, धर्म, संप्रदाय से उठकर नेशन फर्स्ट की तरफ जाना चाहते हैं और उस हिसाब से वोटिंग कर रहे हैं। क्या आपको अभी भी लग, अब लग रहा है कि इस, इस तरफ हम लोग बढ़ रहे हैं? क्योंकि सिर्फ मैं आपकी बात नहीं करूंगा, आप अपने दोस्तों से ही बात करती होंगे, कॉलेज में बात करते होंगे, तो क्या आपको इसका एहसास होता है?
अगर सच में देखा जाए तो आज भी लोग जाति और धर्म के नाम पे वोट करते हैं। तो हिंदू जो है वो अपने नेता को सपोर्ट कर रहा है, तो ये कहीं ना कहीं अभी भी चल रहा है। तो इसे पहले तो पूरी तरीके से ख़त्म करना होगा ताकि हम डेवलपमेंट की तरह साथ मिलकर काम करें। तो जब साथ मिलकर काम करेंगे तभी काम हमारा अच्छा हो पाएगा।
आप लोग तो साइंटिस्ट हैं, क्या लगता है एक साइंटिस्ट के नज़रिए से जब आप लोग यहाँ पर पढ़ाई कर रही हैं तो इस बार का जो मुद्दा है वो क्या है? हालांकि राजनेता अपनी अपनी तरफ से वोट को हासिल करने के लिए लगातार बयान दे रहे हैं, पर आप लोगों के दिल में क्या है?
सर, जैसा कि सबने कहा कि फंडिंग की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, तो मैं इसके अलावा एक और चीज़ ऐड करना चाहूँगी कि फंडिंग तो चाहिए ही है और हर जगह पे फंडिंग ज़रूरी है, उसके बिना कुछ काम हो नहीं सकता। पर ये भी ज़रूरी है कि जो काम हो रहा है वो आम जनता तक पहुँचे, क्योंकि जब तक वो आम जनता को पता नहीं चलेगा कि काम क्या चल रहा है, वो समझ नहीं पाएंगे कि उनका पैसा कहाँ पे लग रहा है। और ओवरऑल फंडिंग भी उनके आम जनता के पैसे से ही आ रही है, तो उनको पता होना ज़रूरी है कि उनका पैसा कहाँ कौन से सही जगह पे लग रहा है।
जब आम जनता को फायदा होगा तो खुद ब खुद पता चलेगा उनको।
हाँ, तो वही उनको फ़ायदा भी तभी होगा ना जब हमारा काम पूरा होगा, तो पहले तो वो ज़रूरी है।
तो लगातार जो वैज्ञानिक है वो ये बता रहे हैं कि फंडिंग जो है एक बहुत बड़ा मुद्दा है। भाई साहब, लगातार मैं जब से देख रहा हूँ आप काम में डूबे हुए हैं और डूबा रहना भी चाहिए, मैं थोड़ा सा वक्त लूँगा आपका भी। ये बताइए, क्या लगता है आपको इस समय जो यूथ है, जो आप लोग साइंटिस्ट हैं, वो जो चुनावी मुद्दे हैं उनसे हटकर क्या सोचते हैं, दिमाग में क्या चलता है जब आप वोटिंग का वो वोट का जो बटन है वो दबाने जाते हैं तो उसमें क्या चलता है दिमाग में?
देखो, मैं यूथ हूँ तो मेरा पहला तो ये रहता है कि हम लोग अभी जिस फील्ड में है, जैसे कि रिसर्च में है, तो रिसर्च में हर तरह की अपॉर्चुनिटी रहे, जैसे कि फंडिंग से लेकर एम्प्लॉयमेंट तक की। अभी यूथ है तो एम्प्लॉयमेंट का सबको ज़रूरत है, तो ये चीज़ हम ध्यान रख के वोट करते हैं। तो अभी जो जैसे कि सब लोग बता रहे हैं बजट का थोड़ा ये कमी है, लेकिन मैं देख रहा हूँ पिछले पाँच दस साल में जिस तरह से रिसर्च को प्रोत्साहन मिल रहा है वो बहुत आ, मतलब अद्भुत है। जैसे कि जब चंद्रयान दो जब निष्फल गया तो प्रधानमंत्री खुद वहाँ जाके उनका हौसला बढ़ाए। और उसके बाद अभी अभी जो नेशनल रिसर्च फाउंडेशन करके एक जो पूरा इंस्टीट्यूट बनाया गया है, जिसमें बोला गया है कि 2021 में पचास हज़ार करोड़ जितना फंडिंग मिल रहा है रिसर्च के लिए, और सारी इंस्टीट्यूट है उनका एक अम्ब्रेला के नीचे लाने का जो प्रयत्न हो रहा है, तो कहीं ना कहीं रिसर्च को ये बढ़ावा दे रहे हैं। और मैं ये सोच के ये वोट दे रहे हैं हम लोग कि रिसर्च आगे बढ़ रहा है।
आगे बढ़ रहा है।
जी।
चलिए कुछ और लोगों से बात करते हैं। क्या लगता है आप लोग जब पढ़ाई करने आते हैं दूर दूर से बीएचयू में, तो जब आप एक बार चुनाव का मौका आता है उस समय आप सुनते हैं कि धर्म के आधार पर, जात के आधार पर, संप्रदाय के आधार पर वोट का बंटवारा हो रहा है, तो क्या चलता है मन में?
ये अगर धर्म के बेसिस पे, जात के बेसिस पे आप वोट दे दे रहे हो तो सिर्फ ये आप अपना डेवलपमेंट सोच रहे हो। If you want to look over the development of the country तो आपको जो uh, मतलब जाति धर्म के आधार पे हट के, वहाँ से हट के आपको वोट देना चाहिए विकास के। चूँकि मैं रिसर्च फील्ड में हूँ तो मैं तो पहला मुद्दा अपने रिसर्च को लेके ही बोलूँगा। As a scientist, as a researcher हम लोग यही चाहते हैं कि अभी ये बात मैं पहले भी बोल चुका हूँ कि जिस तरह से नेता जो है खिलाड़ियों को, एक्टर्स को, इन्फ्लुएंसर्स को जो इंटरटेन करते हैं, हालांकि इन्फ्लुएंसर्स ऐसे भी हैं जो कि नॉलेज भी शेयर करते हैं, उनको प्रोत्साहित करते हैं, उनको जो है स्टेज पे बुलाते हैं, सम्मानित करते हैं। उसी तरह से जो साइंटिस्ट हैं, जो रिसर्चर्स हैं, जो दिन और रात लगे हुए हैं नई नई चीज़ों को खोजने में, नए नए वैक्सीन ढूंढने में, उनको भी स्टेट लेवल पे, डिस्ट्रिक्ट लेवल पे बुला के उनको भी सम्मानित करना चाहिए। अभी हाल ही में मोदी जी ने किया क्या था कि इन्फ्लुएंसर्स को बुला के उनको सम्मानित किया था कि हाँ ये इनका ऐसा स्कोप है, ऐसा स्कोप है, जस्ट लाइक that कि अच्छा रियलिटी तो हमें समझ में आई जब कोविड आया। कोविड में लोग तो परेशान ही हो गए, हमारे साइंटिस्ट क्या कर रहे हैं, हमारे पास वैक्सीन नहीं है। भैया जब गवर्नमेंट ही नहीं फंड कर रही है साइंटिस्टों को, गवर्नमेंट रिकॉग्नाइज ही नहीं कर रही है, तो फिर आप क्या उम्मीद रखते हो? जब आप क्या आपके सामने परेशानी आई तो साइंटिस्ट साइंटिस्ट, अदरवाइज सिर्फ एक्टर और खिलाड़ी। तो जिस तरह से एक्टर खिलाड़ी इंटरटेनमेंट जो प्रोवाइड कर रहे हैं उन लोगों को सम्मानित कर रहे हैं, उसी तरह
मोदी ने साइंटिस्ट को भी गले लगाया और वैक्सीन के समय काफ़ी उन्होंने नाम लिया, क्या इसका कुछ असर पड़ा है?
बिल्कुल असर पड़ा है, लेकिन हम कह रहे हैं कि ठीक है, आप वो कर रहे हो वो भी सही है, आप वो नेशनल लेवल पे कर रहे हो, लेकिन कई सारे ऐसे साइंटिस्ट हैं जो ग्राउंड लेवल पे भी काम कर रहे हैं, उनका काम दिख रहा है, उनको भी रिकॉग्नाइज करना चाहिए।
मतलब आप माइक्रो लेवल की बात कर रहे हैं,
माइक्रो लेवल की बात कर रहे हैं, अभी हमारे ही रिसर्च इंस्टीट्यूट की बात है, कोविड के टाइम में जहाँ सब लोग अपना जो है आइसोलेट होकर बैठे थे, यहीं से बहुत अच्छा, काफ़ी अच्छा रिसर्च पेपर आया, मतलब कोविड को लेके कि इंडियन पॉपुलेशन, आप देख भी सकते हैं वहाँ पे लिखा हुआ है कि इंडियन पॉपुलेशन का जो जीन है जिसकी वजह से ही जो है हम लोगों में इम्यूनिटी पावर आई और हम लोग बचे रहे कोविड से। तो उसी तरह से जो है स्टेट लेवल और डिस्ट्रिक्ट लेवल पे भी छोटे साइंटिस्ट हुए, बड़े साइंटिस्ट हुए, आप उनको प्रोत्साहित करो, इन्फ्लुएंस करो, ताकि वो और ग्राउंड लेवल पे काम कर सके और देश के डेवलपमेंट में जो है सहायता कर सके।
सहायता कर सके। भाई साहब, थोड़ा सा वक्त आपका भी ले लेंगे। ये बताइए कि जब आप पढ़ते हैं, इतनी पढ़ाई करने के बाद बी एच यू क्रैक करते हैं, यहाँ पहुँचते हैं और यहाँ पर सबसे अच्छे जो बच्चे हैं उनके बीच पढ़ाई करते हैं, उसके बाद जब चुनाव आता है तो आपको सुनाई देता है कि रिजर्वेशन के नाम पर वोट दे दीजिए, धर्म के नाम पर वोट दे दीजिए, किसी लालच के नाम पर वोट दे दीजिए, तो क्या लगता है मन में?
जी देखिए, मैं ये कहना चाहूँगा, वैज्ञानिक जो होता है वो देखता सूक्ष्मदर्शी से है लेकिन होता दूरदर्शी है। तो वो इन छोटी चीज़ों में ना तो पढ़ता है, ना वो अपने शिक्षा में, अपने ज्ञान के प्रसार में कभी ये बातों को आने देता है। तो हम लोग तो हमेशा सबको जागरूक यही करते रहते हैं कि बहुत सूक्ष्म दृष्टा मत बनिए, दूर की देखिए और दूर की बातें सोचिए। देश का विकास तभी होगा जब समावेशी विकास होगा, जिसमें वैज्ञानिक भी होंगे, किसान भी होंगे, गरीब भी होंगे, मजदूर भी होंगे। तो समावेशी विकास के लिए हाँ ये चीज़ें चलती रहेंगी कि कुछ ना कुछ प्रलोभन, प्रोत्साहन, ये तो इलेक्टोरल राजनीति का एक नेगेटिव साइड है। लेकिन हम लोग हमेशा अपने अपनी सोच को विस्तारित रखें, बड़ी रखें और देश के लिए सोचें। साथ में साथ अपनी कमियां को भी, जो कमियां हैं सरकार में, उसको उजागर करते रहना जरूरी है। जैसे हम यहाँ से काफ़ी यूथ का पलायन है विदेश में, हमने जैसे कुछ लोग हैं जो विदेश से वापस आए हैं, दस साल नौ साल रह के, जैसे मैं वापस आया हूँ। मेरी मेरी सोच हमेशा यही रहेगी कि रिसर्च में जितना या साइंस में, क्योंकि जो भी देश तरक्की किए हैं, औद्योगिक क्रांति के बल पे इंग्लैंड ने पूरी दुनिया पे राज किया इसीलिए क्योंकि उन्होंने वैज्ञानिकों को प्रोत्साहन दिया। तो हम डेकोरेटिव चीज़ें करें वो अच्छी बात है, इससे सम्मान मिलता है और आत्मगौरव की फीलिंग आती है। लेकिन ग्राउंड लेवल पे भी हमको चाहिए कि जैसे फंडिंग का जब जिस हिसाब से प्रपोर्शन बढ़ना चाहिए वो बढ़ा नहीं है। हम मीडिया में बाकी सब बात करते हैं लेकिन वैज्ञानिक, युवा वैज्ञानिकों को बहुत कम तरजीह दी जाती है। जो ज़मीनी आधार पर और नई सोच को, नए लोगों को फंड ज़्यादा दिया जाए, नए वैज्ञानिक जो बाहर से आ रहे हैं, जो विदेश से आए हैं, यहाँ अच्छा कर रहे हैं, अच्छा रिसर्च कर रहे हैं, उनको और पुश करने की ज़रूरत है, जो कि एक युवा सोच प्रधानमंत्री जी की भाषणों में हमेशा दिखती है कि युवा सोच, युवा देश, हमारा देश डेमोग्राफिक रूप से सबसे युवा देश है दुनिया का, तो हमको इसको बस थोड़ा सा पुश और देने की ज़रूरत है।
थोड़ा जमीनी आधार पर ये काम होना चाहिए।
नए लोगों को मौका दिया जाए जो अच्छा कर रहे हैं और उनको नई फंडिंग दी जाए, उनकी, उनको विदेश से बुला के देश के अच्छे अच्छे कोने से उठा के बड़े बड़े लेवल पे पहुंचाया जाए, उन
पहुंचाया जाए। ये लगातार ये बड़ी बात आ रही है। लगातार पीएम मोदी ये बात, बात को कहते आए हैं कि जो बदलाव है वो काफी आकर्षण पैदा करता है। उन्होंने एक उदाहरण भी दिया था कि पहले रेल के डिब्बे सिर्फ लाल हुआ करते थे, आज सफेद भी हो रहे हैं, नारंगी भी हो रहे हैं, ब्लू भी हो रहे हैं। तो बदलाव जो है काफी आकर्षण पैदा कर रहा है। तो क्या आपको लगता है कि ये जो आकर्षण है ये वोटों में भी तब्दील होता है?
बिल्कुल, जो मानव सभ्यता है या मानव का जो स्वभाव है, जो नए बदलाव है उनकी तरफ स्वभावतः ही वो आकर्षित होता है और जो उस बदलाव को जो उनके सामने प्रस्तुत कर रहा होता है, जिस बदलाव को उनको दे रहा होता है, उनके प्रति भी वो आकर्षित होते हैं और उनको वो चुन के भी लाते हैं। जैसे आप देखें 2014 के बाद से कई सारी चीज़ें बदली, लोगों ने देखी सड़कें, सड़कों की स्थिति देखी, ट्वीट के माध्यम से रेल, रेल यात्रा करते समय और अन्य जगहों पे व्यवस्थाएं बदलते देखे तो उन्हें लगा कि काफ़ी बढ़िया काम हो रहा है। उन्होंने फिर से 19 में चुना इनको और आगे भी लोग अन्य कई सारे बदलाव चाह रहे हैं, चाहे वो इंटरनेशनल रिलेशन के फील्ड में हो या फिर डोमेस्टिक पॉलिटिक्स हो रहा है उस, उस फील्ड में हो, या फिर जिस तरह से सर्विसेज का डिलीवरी हो रहा है लोगों तक, उनमें जो बदलाव हो रहा है या जो बदलाव वो चाहते हैं, उनको लग रहा है कि अगर जो व्यक्ति दे सकता है बेहतर, वो उसको चुनने की ओर ज़रूर आगे बढ़ते हैं।
जरूर आगे बढ़ेंगे। भाई साहब एक और जो लगातार काम कर रहे हैं, भाई साहब क्या लगता है, आप तो इतनी देर से चर्चा सुन रहे हैं, इस समय देश में जो पॉलिटिकल पार्टी हैं उनका सीधा टारगेट होता है कि जहां पर वोट अधिक है उसको टारगेट करिए और उसके लिए काम करिए। और इस समय यूथ जो है भारत में सबसे अधिक है और यूथ के ही हाथों में वो ताकत है कि वो सत्ता पे किसको बैठाना है वो तय करेगी। आपको क्या लगता है एक साइंटिस्ट होने के नाते इस समय मुद्दा क्या है?
मुद्दा तो बहुत सारा है। सबसे पहले तो बेरोज़गारी पे जिस तरह की बात हो रही है, जितने प्रोड्यूस कर रहे हैं उतना एम्प्लॉयमेंट है ही नहीं हमारे पास। अगर बहुत सारे प्रोफेशनल कोर्सेज भी आ रहे हैं, चाहे बायोटेक हो, मतलब मैं लाइफ साइंस की बात कर रहा हूँ, बहुत, तो जो उनके प्रोड्यू मतलब एक ईयर में 120 एक इंस्टीट्यूट प्रोड्यूस कर रहा है। बहुत सारे इंस्टीट्यूट हैं, गवर्नमेंट इंस्टीट्यूट भी प्रोड्यूस कर रहा है, प्राइवेट इंस्टीट्यूट भी प्रोड्यूस कर रहे हैं। तो दैट मीन डिग्री होल्डर्स बहुत सारे हो चुके हैं, बट उनका एम्प्लॉयमेंट की जब बात आती है तो एम्प्लॉयमेंट कम हो जाता है। दूसरी बात, एम्प्लॉयमेंट मिल भी रहा है तो क्या मतलब अगर जो इतना पैसा इतना टाइम इन्वेस्ट कर रहा है, जिस एज में वो डिग्री लेके वहाँ जा रहा है प्राइवेट में, उसका फिर उसको शुरू कहाँ से करना। अगर दस हज़ार की जॉब वो कर रहा है तो ट्वेल्थ पास भी दस हज़ार की जॉब के लिए है। तो वो जो हर पर्सन का हर डिग्री का एक वैल्यू होना चाहिए, वो हमारे देश में कहीं ना कहीं मेरे हिसाब से एक मुद्दा है।
एक, एक ये भी बात उठती है कि अगर आप पढ़े लिखे हैं, समझदार हैं, तो आपके लिए स्टार्टअप के भी दरवाजे खुल जाते हैं, जहां से आप जो है एक नौकरी पेशा करने वाले व्यक्ति से ज़्यादा कमाई कर सकते हैं।
बहुत सही आपने ये पॉइंट उठाया, बट अगर हम बोल रहे हैं कि व्यवसायी बनना है तो सबके बस की बात नहीं है, हर जगह कंपटीशन तो है, तो दोनों साइड से इंटरप्रेन्योरशिप आ रही है, बहुत अच्छी बात है। अभी नए नए चीज़ें आ रही हैं, बहुत सारे जो इंडियन गवर्नमेंट्स की स्कीम्स हैं वो उनको बढ़ावा देने के लिए आ रही है, वो लोग उसमें पार्टिसिपेट भी कर रहे हैं, एनुअली हम देख रहे हैं कि उसमें लोग घुस भी रहे हैं, बट कहीं ना कहीं वो जो है जो एक कॉम एक झुंड बना जा रहा है बेरोजगार का, उस पर काम करने की ज़रूरत है और उस पर हर इंसान हर डिग्री का एक वैल्यू होना चाहिए, उसके टाइम का, उसके जितने उसने टाइम दे के और डिग्री होल्ड किया हुआ है उसका एक वैल्यू होना चाहिए।
वैल्यू होना चाहिए। अंत में जो है समाप्त करेंगे, उससे पहले ज्ञानेश्वर जी, चूंकि बीएचयू की बात हो रही है तो बीएचयू में भी हमने देखा कि यहाँ पर जो प्रोफेसर हैं, पढ़े लिखे हैं, बहुत मेहनत करने के बाद यहाँ तक पहुँचते हैं, पर पार्टी को लेकर के यहाँ पर प्रोफेसरों के बीच में भी एक राजनीति रहती है। जब छात्र आंदोलन होते हैं तो उसमें भी बाहर निकल के आता है कि उसमें भी प्रोफेसर की राजनीति रहती है। तो ये चीज़ें अभी आपको लगती है कि जायज़ है एक ऐसी जगह पर जहाँ पर पंडित मदन मोहन मालवीय जी का ये एक तरीके से उनका जो है एक सपना था जो साकार हुआ, उनका विग्रह कहा जाता है काशी हिंदू विश्वविद्यालय को, और वहाँ पर प्रोफेसर्स की राजनीति खत्म नहीं हो रही।
देखिए, बिल्कुल राजनीति होनी चाहिए क्योंकि वो एक अच्छे समाज को आगे बढ़ाएगी। आ, लेकिन हाँ, ये जो है वो पॉजिटिव सेंस में होनी चाहिए और राष्ट्र के समग्र विकास में होनी चाहिए। अभी राणा जी और हम बात कर रहे थे कि देखिए अभी राष्ट्र का जो समग्र विकास है अगर हम यूथ के हाथ में दे दें तो मुझे लगता है वो इंजन ज़्यादा तेज़ी से देश को आगे बढ़ा सकता है then की कोई और इंजन। तो उस केस में हम लोगों को यूथ के लिए, अब आप पूछ लीजिए जितने भी हमारे मास्टर्स के स्टूडेंट हैं, पूरे भारत में मास्टर्स के स्टूडेंट के लिए बहुत मिनिमम फेलोशिप्स है। उनके लिए ऐसा कोई पैसा ही नहीं है जिससे कि वो जा कर के अपने लोगों के बीच में कुछ रिसर्च कर सकें। और ब्रेन ड्रेन की हालत, भाई ये आप ये आपको मिल गए जो विदेश से भारत विदेश से वापस आए, लेकिन आपको कितने लोग मिलेंगे? आप उंगली पे गिन लीजिए कि बीएचयू से लगभग अगर 5000 लोग निकले होंगे तो उसमें से मात्र मैक्सिमम, मैं मेरे पास डेटा नहीं है बट मुझे लगता है कि 100 से ज़्यादा लोग भारत वापस नहीं आए। तो जो हमारे लोग जो है यहाँ से ट्रेन हो रहे हैं, हमारा एक बेस बन रहा है जो देश के डेवलपमेंट में काम आ सकता था, पर सरकार ने उसको रोका नहीं और वो भारत के बाहर चला गया। क्यों, किस लिए? उसको सिक्योरिटी नहीं मिली, उसको जो है एक बेहतर फेलोशिप नहीं मिली, उसको एक अच्छा सपोर्ट नहीं मिला, उसको पूरा सिस्टम नहीं मिला जिसके थ्रू वो देश का विकास कर सकता था। तो देखिए हमारे यूथ के लिए एक बहुत बड़ी ज़रूरत है और मुझे लगता है कि सरकार को पूरा रिवैम्प कर देना चाहिए। पूरा जो सिस्टम है, ये सिस्टम कुछ लोगों के हाथों में एक पूरा नेक्सस बना हुआ है, वो एक दूसरे की मदद करते हैं, लेकिन इसमें जो हमारे बच्चे हैं उनका एक तरीके से न ठीक से डेवलपमेंट हो पा रहा है, न उनकी बढ़िया ट्रेनिंग मिल पा रही है। तो हम जैसे ही इनको ट्रेन करेंगे, मुझे नहीं लगता कि जो वैक्सीन भारत में डिलीवर तो की गई, वैक्सीन भारत में तो बनी, लेकिन मुझे लगता है कि अगर हमारे यूथ उस समय पूरी तरीके से ट्रेंड होते तो उससे भी छः महीने पहले ही ये सारा काम हो सकता था।
क्या लगता है पिछले दस सालों में इस दिशा में सरकार ने कुछ काम किया है?
जी बिल्कुल, सरकार ने इस दिशा में काम किया है, लेकिन मुझे लगता है कि और जो सेक्टर्स थे, अगर हर सेक्टर में 60 से 70 परसेंट काम हुआ है तो इस सेक्टर में मात्र 20 परसेंट काम हुआ है। ये सेक्टर एक तरीके से अनटच्ड है और हम लोगों को बड़ी उम्मीदें हैं कि अगली जो सरकार आएगी वो इस सेक्टर पे बहुत ध्यान देगी, क्योंकि युवाओं का जो ब्रेन ड्रेन हो रहा है वो एक बहुत बड़ा नुकसान हो रहा है हमारे समाज।
ये जो दस साल बीते हैं, इसके पहले जो साल थे लगभग साठ से पैंसठ साल, उन सालों में क्या हुआ, क्या दिखता है?
ये देखिए, मैं उस समय तो पैदा भी नहीं हुआ था।
आपने सुना जरूर होगा, पढ़ा जरूर होगा, आपने आपकी जो एज है उन दस साल पहले आप पढ़ते होंगे, रिसर्च स्कॉलर होंगे, उसके बाद प्रोफेसर बने होंगे।
बिल्कुल, देखिए, बनारस को हमेशा माननीय प्रधानमंत्री जी से जोड़ दिया जाता है और बनारस का कोई भी व्यक्ति कुछ भी बोलता है तो सीधा माननीय मोदी जी के साथ टैग कर दिया जाता है। तो अब देखिए, अगर मैं कहूँगा कि पिछले दस सालों में जो विज्ञान का विकास हुआ है वो बेहतर तरीके से हुआ है, लेकिन बनारस की दृष्टि से देखा जाए, बनारस में माननीय मोदी जी हैं यहाँ के सांसद, और उन्होंने बनारस में विज्ञान के लिए अगर कुछ किया है तो वो बहुत न्यूनतम है, सबसे कम विज्ञान के लिए किया है। और जो वैज्ञानिक हैं, आप देखें कि उनका कंट्रीब्यूशन पूरे वर्ल्ड में, आप अगर ये माइक्रोफोन इस्तेमाल कर रहे हैं, रिकॉर्डिंग कर रहे हैं, तो ये सब किसकी देन है? वैज्ञानिक की देन है। और टेलीप्रॉम्प्टर भी हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी इस्तेमाल करते हैं, वो किसकी देन है? तो इसलिए उनको इस दिशा में सोचना चाहिए कि भाई बनारस में आपने बहुत कुछ कर दिया, जो आता है एकदम बनारस को। आज के डेट में बनारस में जो लोग हैं, जो काम करने वाले हैं, घर बनवा ले रहे हैं, वहाँ लोगों को रेंट पे दे रहे हैं और बहुत तेज़ी से बनारस का विकास हो रहा है। लेकिन विज्ञान की दिशा में देखिए एक कसक है हम लोगों के अंदर, बहुत ज़्यादा एक्सप्रेस नहीं कर सकते, लेकिन आ, मुझे लगता है कि एक बहुत बड़ी ज़रूरत है इसको आगे बढ़ाने के लिए। और ऐसा नहीं कि खाली विज्ञान का मतलब लाइफ साइंस होता है, सोशल साइंसेज है, इन सबको आप एक साथ मिक्स करिए, मर्ज करिए। बड़ी बड़ी बिल्डिंगें बनवा देने से कुछ नहीं होगा, आप अपने लोगों को बड़ा करिए, लोगों को आगे बढ़ाइए और यूथ को आगे बढ़ाइए।
बिल्कुल, तो हमने बात की बीएचयू में प्रोफेसर से, वैज्ञानिक से, उनसे जो रिसर्च स्कॉलर हैं, सभी ने एक सूत्र से एक ही बात कही कि देश विकास के आधार पर वोट करें। साथ ही जो वैज्ञानिक हैं वो ये चाहते हैं कि कम से कम फंडिंग जो है अधिक से अधिक हो, ताकि वो नया रिसर्च कर सके और वो रिसर्च दुनिया के सामने आ सके। और इन्हीं सब मुद्दों को लेकर के इस बार यूथ वोट करने जा रहा है। वीडियो जर्नलिस्ट शिवम मिश्रा के साथ सुशांत मुखर्जी, न्यूज़ स्टेट, वाराणसी।